Pakistan Super league में एक शर्मनाक घटना सामने आई है। लाइव मैच के दौरान गेंदबाज ने साथी खिलाड़ी को थप्पड़ मार दिया। इस घटना का वीडियो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है। दरअसल सोमवार को Pakistan Super league में लाहौर कलंदर्स और पेशावर जालमी के बीच मैच खेला जा रहा था। मैच के दौरान लाहौर कलंदर्स के गेंदबाज Haris Rauf ने साथी खिलाड़ी Kamran Ghulam को थप्पड़ जड़ दिया। बल्लेबाज के आउट होने के बाद गेंदबाज Haris Rauf जश्न मना रहे थे। इसी दौरान अपने सामने आने पर उन्होंने Kamran Ghulam को थप्पड़ लगा दिया। हालांकि कामरान ने इसके बाद कोई प्रतिक्रिया नहीं दी। दरअसल Kamran Ghulam ने Haris Rauf की गेंद पर पेशावर जालमी के हजरतुल्लाह जजई का कैच ड्रॉप कर दिया था, जिसके गुस्से में Haris Rauf ने यह शर्मनाक घटना को अंजाम दिया। लाहौर कलंदर्स और पेशावर जालमी के बीच खेले गए मैच का फैसला सुपर ओवर में हुआ। पेशावर जालमी ने पहले खेलते हुए सात विकेट पर एक रन बनाए थे। जवाब में लाहौर कलंदर्स भी एक रन ही बना सकी और मैच टाई हो गया। इसके बाद सुपर ओवर हुआ, जिसमें पेशावर जालमी की टीम ने वहाब रियाज की शानदार गेंदबाजी की बदौलत जीत हासिल की। खेल जगत और अन्य लेटेस्ट खबरों को सबसे पहले जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं।